दिनों से दीन और रात मेरे तामुच से जो भी मीडिया में खबरे दिखाई जा रही है उसे एक ऐसा भर्म तयार किया जा रहा है मानो मैं देश विलूदी मूँ और दुसरे धर्म विशेश कर हिंदू धर्म के लोगों के खिलाफ 25 फरवरी को करनाटका के गुलबरगा शहर में सीए और एनर्सी के खिलाफ एक जलसे में मैंने जो कहा कि हम 15 करोड सौ पर भारी हैं उसका गते ही ये मतलब नहीं होता कि मैं हमारे देश के हिंदू भाईयों के खिलाफ में ये जुबना कहा है बलके मेरे बोलने का मकसद बस इतना था कि सिये के नाम पर पल्रा करणों मुसलमान नाराज है साथी संविधान में विश्वास रखने वाले दूसरे धरम और जाती के लोग भी शामिर है विरोत कर रहे हैं जासी की दानी की तरह हमारी शेर्णी जैसी वहने आज तेड़ वहने से सड़क पर बैट कर अपना विरूद जता रही है फिर भी इस देश के महस सौ लोगी ऐसे हैं जो पंदरा करोड मुसलमानों के खिलाफ साफ दिखाई दे रहे हैं चाहे फिर वो आरेसेस के हो वीजेपी के हो बजरंगल के हो यहां यह किसी पार्टी या संकठन के हो मैंने इन्हीं कि तरह विशारा करते हुए कहा था कि हम पंदरा करोड यह सौ पर भारी हैं यह वह सौ लोग हैं जो इस उप्सूरत से महान देश में जो लोग एक कानून आकर बाटना चाहते हैं उसमें कुछ पत्रकार भी है रोज रात प्राइम टाइम में अपने आपको सबसे बड़ा देश भक्त बताने का दावा करते हैं और रोज एक छोटी सी बात को अपने एजेंट आकर हिसाब से तोर मरोड कर देश को भैकाने करने का का मैंने पहले भ रफाधारी का सबक हमें पच्पजे से सिखाया चाहता है। कि इस्ज़त करता हूँ है। तब्यूटी ओफ इस ग्रेट नेशन वी अधिया हमारे आपको मुद्वों पर विवाद हो सकता है। और लोग तंत्र में यह होना भी चाहिए जिसका अधिकार हमें डॉक्टर बाबा साहिब आबेटकर के समिधान ने दिया है। मैं एक बार फिर से साथ कर देना चाहता हूँ कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की जिसका मतलब गरत तरीके से निकालकर मुझे निशाना बनाया जा रहा है। इस में राजनितिक शडियत्र के जरिये मुझे और मेरी पार्टी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। इसके बावजूद अगर मेरे किसी शब्द से किसी को ठेश पहुंची है तो मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ। सिर्फ इसलिए कि मैं इस देश का एक सच्चा नागरिक हूँ और गर्व करता हूँ अपने आपको भार्टिय कहने पर जय हिंद। आपको जो समझने का है बारिस पठान ने बड़े साफ सब्दों के अंदर कह दिया है। कि यह अपने के शब्द वापस ले रहे हैं। हम आप सभी लोगों से अमुरोद करते हैं। इस देश के अंदर अब भी बहुत दंभीर विशय है। उन विशयों के ओपर आगे हम चर्चा करेंगे। देश को आगे बढ़ाने के लिए हम चर्चा करेंगे। इस मुद्ध को अब हम यहीं खत्म करते हैं। हमारी तरफ से आपको जहां तक चलाना है आप चला सकते हैं।